हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सभी। जैसा कि आप सभी को पता है, हम टोटल 1000 एनक्लेक्स बेस्ड सीरीज क्वेश्चन कर रहे हैं। इसमें आज का हमारा 34 नंबर का एपिसोड है और इसमें हमारा फर्स्ट क्वेश्चन आज है जो हमने 33 के लास्ट में छोड़ा था, वहीं से हम शुरू कर रहे हैं। फर्स्ट क्वेश्चन हमारा बोल रहा है, a high school student return to school following a 3 week absence due to mononucleosis. एक हाई स्कूल का बच्चा 3 वीक तक एबसेंट रहने के बाद में मोनोन्यूक्लियोसिस उसको हो गया था, अब स्कूल में आया है। The school nurse know it will be important for the client. School nurse को पता है कि इनमें से किस कौन सी चीज़ पेशेंट के लिए, क्लाइंट के लिए इंपॉर्टेंट है, ये आपसे यहाँ पे पूछा गया है। फर्स्ट ऑप्शन है आपका to drink additional fluid throughout the day, patient को एडिशनल फ्लूइड पूरे दिन लेने की ज़रूरत है। दूसरा है to avoid contact sport for 1 to 2 months, 1 से 2 महीने तक स्पोर्ट्स एक्टिविटीज़ से अवॉइड रहना है पेशेंट को या अवॉइड करना है। तीसरा है to have snack times twice a day to prevent hypoglycaemia, यानी कि पेशेंट को हाइपोग्लाइसीमिया डेवलप नहीं हो इसलिए एक दिन में 2 बार कम से कम स्नैक्स करना है। या लास्ट ऑप्शन है to continue antibiotic therapy for 6 month, या 6 महीने तक एंटीबायोटिक थेरेपी को कंटिन्यू करना है इन्फेक्टिव मोनोन्यूक्लियोसिस वाले पेशेंट के लिए जो अभी 3 वीक एब्सेंस रहने के बाद में स्कूल में आया है, उसके लिए नर्स के इनमें से कौन सा स्टेटमेंट है वो सही है, ये आपसे यहाँ पे पूछा गया है। देखिए इन्फेक्टिव मोनोन्यूक्लियोसिस या मोनोन्यूक्लियोसिस की बात अगर हम करें तो इसको हम बोलते हैं इन्फेक्शियस मोनोन्यूक्लियोसिस। इन्फेक्शियस मोनोन्यूक्लियोसिस ये एक वायरल डिजीज है। इन्फेक्शियस मोनोन्यूक्लियोसिस एक वायरल डिजीज है। इसका जो पॉजिटिव एजेंट जो है वो है Epstein Barr virus. Epstein Barr virus viral infection है, एपस्टीन बार वायरस के द्वारा होता है। इंक्यूबेशन पीरियड जो है वो 4 से 6 वीक का होता है। ठीक है, इसमें क्या है, जो ट्रांसमिशन जो हैगा वो डायरेक्ट इंटीमेट कॉन्टैक्ट से होता है। इसमें सिम्टम्स की अगर हम बात करें तो सिम्टम्स में, जनरल सिम्टम्स में fever, malaise, fatigue, nausea, vomiting, ठीक है, सोर थ्रोट, ये जनरल फीचर्स देखने को मिलेंगे। इसके अलावा जो स्पेशल सिम्टम्स जो मिलेंगे वो lymphadenopathy, lymphadenopathy, lymph node का जो साइज है वो बढ़ जाएगा। इसके अलावा हिपैटोस्प्लीनोमेगली, हिपैटोस्प्लीनोमेगली यानी कि जो लीवर है उसका साइज बढ़ जाएगा और स्प्लीन का साइज भी यहाँ पे बढ़ जाएगा। ठीक है, और यहाँ पे जो पेशेंट है या इन्फेक्शियस मोनोन्यूक्लियोसिस वाला जो पेशेंट होता है उसमें लीवर और स्प्लीन का साइज बढ़ जाने के कारण, यानी कि स्प्लीन का जब साइज बढ़ जाएगा तो स्प्लीन का साइज, स्प्लीन की जो ब्लड स्टोरेज की कैपेसिटी है वो ज़्यादा होती है। यानी कि हमारे ऑर्गन में अगर सबसे ज़्यादा ब्लड का स्टोरेज अगर कोई करता है तो वो स्प्लीन करता है। अब स्प्लीन का साइज बढ़ जाने की वजह से स्प्लीन के रप्चर होने के चांसेज यहाँ पे बढ़ जाते हैं। तो यहाँ पे स्प्लीनिक रप्चर। स्प्लीन के रप्चर होने के चांसेस सबसे ज़्यादा बढ़ जाते हैं और स्प्लीन का जब रप्चर हो जाएगा तो यहाँ पे पेशेंट को हेमोरेज होगा और हेमोरेज होने की वजह से वहाँ पे ब्लड का लॉस ज़्यादा होगा और उस स्प्लीन के रप्चर को प्रिवेंट करने के लिए हमें यहाँ पे पेशेंट को कोई भी स्पोर्ट्स एक्टिविटी में भाग नहीं लेने के लिए बोलना है। इसलिए ऑप्शन जो आपका बी है ये सही आंसर, सॉरी हाँ बी है ये सही आंसर देखने को मिलेगा। To avoid contact sport for one to two month, यानी कि पेशेंट को एक से दो महीने तक कोई भी स्पोर्ट्स एक्टिविटी जो है उसको अवॉइड करना है ताकि उसका स्प्लीन जो है वो रप्चर नहीं हो। स्प्लीन अब हमारा लेफ्ट साइड में होता है, तो जब स्प्लीन रप्चर हो जाएगा तो उसको आप कैसे आइडेंटिफाई करेंगे? देखिए लेफ्ट साइड में है तो लेफ्ट साइड में पेन होगा, और अगर हम स्टोमक कैविटी के या एब्डोमिनल कैविटी के चार एरिया डिवाइड करें तो left right, left upper quadrant, right quadrant, right upper quadrant और राइट लोअर क्वाड्रेंट। तो यहाँ पे लेफ्ट साइड में पेन होगा और लेफ्ट, लेफ्ट अपर क्वाड्रेंट में पेन होगा, लेफ्ट अपर क्वाड्रेंट में पेन होगा अगर स्प्लीन रप्चर हुआ तो, और लेफ्ट अपर क्वाड्रेंट में पेन होगा, एब्डोमिनल पेन होगा, इसके अलावा लेफ्ट शोल्डर में भी पेन होगा, लेफ्ट शोल्डर में पेन होगा, लेफ्ट अपर क्वाड्रेंट में पेन होगा, एब्डोमिनल पेन होगा, स्प्लीन का रप्चर हो जाने की वजह से होगा। कॉमन इसका एजेंट जो है वो एपेस्टीन वायरस है, इन्फेक्शियस डिजीज है, वायरल डिजीज है, तो इसलिए एंटीबायोटिक थेरेपी यहाँ पे नहीं देनी है। ऑप्शन डी आपका गलत हो जाएगा क्योंकि एंटीबायोटिक देंगे आप अगर बैक्टीरियल इन्फेक्शन है तो। फर्स्ट ऑप्शन में बताया गया है to drink additional fluid throughout the day, यहाँ पे एक्स्ट्रा फ्लूइड लेने की कोई जरूरत नहीं है, इसलिए ऑप्शन ए आपका गलत हो गया। सी में बताया गया है to have snack twice a day prevent hypoglycaemia होने के कोई चांसेस नहीं रहते, इसलिए सी ऑप्शन आपका गलत हो गया। यहाँ पे ऑप्शन बी है जो सही आंसर देखने को मिलेगा, क्योंकि यहाँ पे पेशेंट का स्प्लीन का साइज या लिम्फ नोड का साइज जो है वो बढ़ जाता है, लीवर का साइज बढ़ जाता है, स्प्लीन के रप्चर होने के चांसेस बढ़ जाएंगे, इसलिए पेशेंट को कोई भी स्पोर्ट्स एक्टिविटी में भाग नहीं लेना है ताकि उसका स्प्लीन रप्चर नहीं हो। स्प्लीन अगर रप्चर हो जाएगा तो वहाँ पे ब्लड लॉस होगा। और स्प्लीन रप्चर के साइन की हम बात करें तो लेफ्ट एब्डोमिनल या लेफ्ट अपर क्वाड्रेंट पेन देखने को मिलेगा और लेफ्ट शोल्डर पेन यहाँ पे देखने को मिलेगा। Option B is the correct answer. Next question आपका है, a six year old with cystic fibrosis has an order for pancreatic replacement. एक पेशेंट है सिस्टिक फाइब्रोसिस वाला, उसको छः साल का पेशेंट है, सिस्टिक फाइब्रोसिस है, has an order for pancreatic replacement के लिए ऑर्डर है। The nurse know that the medication will be given. Cystic fibrosis वाले पेशेंट को, पैंक्रियाटिक रिप्लेसमेंट वाले पेशेंट को जो मेडिकेशन जो दी जानी है उसका क्या टाइमिंग होगा, ये आपसे पूछा गया है। At bed time with meal and snacks, twice daily, daily in the morning. देखिए पैंक्रियाटिक रिप्लेसमेंट जहाँ पे हो रहा है, यानी कि जो पैंक्रियाटिक से पैंक्रियाटिक जो जूस निकलता है, पैंक्रियाटिक जूस या पैंक्रियाटिक एंजाइम जो निकलते हैं वो जो फूड का डाइजेशन करते हैं। फूड के कौन से पार्ट का, कौन से कंपोनेंट का डाइजेशन करते हैं, प्रोटीन, फैट, कार्बोहाइड्रेट्स, इन तीनों का डाइजेशन जो है वो पैंक्रियाटिक जूस के द्वारा किया जाता है। तो जब हम किसी पेशेंट को, सिस्टिक फाइब्रोसिस वाले पेशेंट को जिसका पैंक्रियाटिक रिप्लेसमेंट होना है या हो रखा है, उस पेशेंट को जब हम मेडिकेशन देंगे तो उसको हम किस टाइम पे मेडिसिन देंगे, ये आपसे यहाँ पे पूछा गया है। मेडिसिन उसको हम with meals and snacks, option B यहाँ पे सही आंसर देखने को मिलेगा, क्योंकि इस पेशेंट में जब आप कुछ भी खाना दे रहे हैं, कुछ भी मील दे रहे हैं, कोई स्नैक्स दे रहे हैं, तो उसके डाइजेशन के लिए यहाँ पे पैंक्रियाटिक एंजाइम वाले या पैंक्रियाटिक रिप्लेसमेंट वाले पेशेंट के पास में पैंक्रियाटिक जूस नहीं है। अब उस पैंक्रियाटिक जूस का आप कंपोजिशन पेशेंट को मेडिसिन के रूप में दे रहे हैं, तो जब भी पेशेंट कोई खाना खाएगा तो उस खाने का या उस मील का या उस स्नैक्स का डाइजेशन प्रॉपर करने के लिए या मेटाबॉलिज्म प्रॉपर करने के लिए आपको पैंक्रियाटिक जूस बाहर से एक्सटर्नली चाहिएगा। तो ये जो पैंक्रियाटिक जूस हम मेडिसिन के रूप में जो देंगे या पैंक्रियाटिक कंपोजिशन जो मेडिसिन के रूप में देंगे, ये इस टाइम पे देना है जब भी पेशेंट खाना खाए तो उसका फूड अंदर जाए और उसका मेटाबॉलिज्म होने के लिए हमें पैंक्रियाटिक जूस का कंपोजिशन चाहिए। तो जब भी पेशेंट को हम कोई भी मील देंगे, कोई भी स्नैक्स देंगे, कोई भी फूड देंगे, तो उसके साथ में ही हमें पैंक्रियाटिक जूस का कंपोजिशन या पैंक्रियाटिक के लिए जो मेडिकेशन सिस्टिक फाइब्रोसिस वाले पेशेंट को हमें जो दी है वो देनी पड़ेगी। ठीक है, ऑप्शन बी यहाँ पे सही आंसर देखने को मिलेगा, क्योंकि मील और स्नैक्स जब भी पेशेंट ले रहा है तो उसके डाइजेशन और मेटाबॉलिज्म के लिए आपको पैंक्रियाटिक जूस चाहिएगा, और जब भी पेशेंट कुछ भी खाएगा तो उसके साथ में ही आपको ये हर बार देना पड़ेगा, हर मील के साथ में, हर स्नैक्स के साथ में, ताकि उसका प्रॉपर मेटाबॉलिज्म और डाइजेशन हो सके। Option B is the correct answer. Next question आपका है, नेक्स्ट क्वेश्चन आपका है, the doctor has prescribed a diet high in vitamin B twelve for a client with pernicious anaemia. Pernicious anaemia वाले पेशेंट को डॉक्टर ने विटामिन बी ट्वेल्व का हाई डाइट वाला ऑप्शन दिया है कि आपको विटामिन बी ट्वेल्व वाली डाइट लेनी है। Which foods are highest in vitamin B twelve, यानी कि आपके जो चार ऑप्शन जो दिए गए हैं इनमें से कौन से फूड में विटामिन बी ट्वेल्व का अमाउंट ज़्यादा है ये आपसे पूछा गया है, या इनमें से कौन सी डाइट पेशेंट पर्नीशियस एनीमिया वाला ले सकता है ये आपसे यहाँ पे पूछा है। फर्स्ट ऑप्शन है मीट, एग्स और डेयरी प्रोडक्ट। दूसरा ऑप्शन है पीनट बटर, रेजिन और मोलासेस। थर्ड है broccoli, cauliflower, cabbage, shrimp, legumes और ब्रान सीरियल्स। अब आपको यहाँ पे ये पता होना चाहिए कि विटामिन बी ट्वेल्व वाला जो पेशेंट है या विटामिन बी ट्वेल्व का जो अमाउंट है वो इनमें से किस फूड में ज़्यादा होता है, ये आपसे यहाँ पे पूछा गया है। देखिए पीनट बटर, रेजिन, मोलासेस, ये जो है इसमें आयरन का अमाउंट ज़्यादा होता है। पीनट बटर, रेजिन और मोलासेस में आयरन का अमाउंट ज़्यादा होता है। ब्रोकली, कॉलीफ्लावर और कैबेज, इनमें विटामिन के का अमाउंट ज़्यादा होता है। श्रिम्प, लेग्यूम्स और ब्रान सीरियल्स, इनमें मैग्नीशियम का अमाउंट ज़्यादा होता है। ठीक है, और मीट, एग और डेयरी प्रोडक्ट, इसमें विटामिन बी ट्वेल्व का अमाउंट ज़्यादा होता है।
तो पेशेंट को आप कौन सा खाना इनमें से लेने के लिए बोलेंगे? मीट, एग्स और dairy product. Option A is the correct answer, क्योंकि इन फूड्स में या इन फूड्स कंटेनिंग आइटम में जो विटामिन बी ट्वेल्व है वो ज़्यादा होगा। पीनट बटर, रेजिन, मोलासेस में आयरन ज़्यादा है, ब्रोकली, कॉलीफ्लावर, कैबेज इनमें विटामिन के ज़्यादा है, श्रिम्प, लेग्यूम्स और ब्रांड सीरियल्स में मैग्नीशियम का लेवल ज़्यादा होता है। यहाँ पे पेशेंट को हम ए वाला ऑप्शन यानी कि मीट, एग्स और डेयरी प्रोडक्ट ज़्यादा लेने के लिए बोलेंगे, इसमें विटामिन बी ट्वेल्व का कंटेंट ज़्यादा होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका है, एक client with breast cancer is return to the room following a right total mastectomy, the nurse should. एक पेशेंट है जिसका राइट टोटल मास्टेक्टोमी किया गया है, ब्रेस्ट कैंसर था उसको, द नर्स शुड, अभी नर्स क्या करेगी? फर्स्ट ऑप्शन है elevate the client's right arm on pillow. Right side में जो टोटल मास्टेक्टोमी किया गया है उस वाले हैंड को या राइट आर्म को पिलो पे रख के एलिवेट करेगी। दूसरा है place the client's right arm in a dependent sling, या पेशेंट के राइट आर्म को डिपेंडेंट स्लिंग में प्लेस करेगी, या keep the client's arm on the bed side, patient के बेड साइड में या जैसे पेशेंट के बिसाइड्स में पेशेंट के हैंड को राइट आर्म को रखेगी, या place the client's right arm across her body, या उसके अक्रॉस बॉडी में, बॉडी के अक्रॉस उसके राइट हैंड को रखेगी। देखिए यहाँ पे बात हो रही है राइट टोटल मास्टेक्टोमी की, तो राइट टोटल मास्टेक्टोमी का मतलब क्या है कि जो पेशेंट का जो ब्रेस्ट है, राइट साइड वाला जो ब्रेस्ट है उसका एंटायर रिमूवल किया गया है, एंटायर रिमूवल किया गया है। इसके अलावा वहाँ के जो एक्सिलरी लिम्फ नोड जो है उनका भी रिमूवल किया गया है। अब यहाँ पे पेशेंट को कोई भी स्वेलिंग डेवलप नहीं हो और फ्लूइड का ड्रेन आउट करने के लिए या तो ड्रेन के लिए और स्वेलिंग से अवॉइड करने के लिए यहाँ पे पेशेंट के हैंड को nurse elevate the client's right arm on pillow, pillow पे एलिवेट करके रखेगी ताकि वहाँ से ड्रेन को सपोर्ट किया जा सके, यानी कि जो प्रॉपर ड्रेनेज है उसका हो सके लिम्फेटिक का या फ्लूइड का, और इसके अलावा वहाँ पे स्वेलिंग डेवलप नहीं हो, इस चीज़ को अवॉइड करने के लिए ऑप्शन ए के साथ में हम जाएंगे, क्योंकि नर्स जो है उसके राइट आर्म को पिल्लो पे एलिवेट करके रखेगी स्वेलिंग को अवॉइड करने के लिए या सबसाइड करने के लिए। Option A is the correct answer. Next question आपका है, क्वेश्चन बोल रहा है आपका, a neurological consult has been ordered for a paediatric client with suspected absence seizure. एक न्यूरोलॉजिकल कंसल्टेशन भेजा गया है आपके एक पीडियाट्रिक पेशेंट के लिए जिसको आपको सस्पेक्टेड है कि एब्सेंस सीजर उसको हुआ है। The client with absence seizure can be expected to have, तो एब्सेंस सीजर वाले पेशेंट में क्या सिम्टम देखने को मिलता है आपसे ये यहाँ पे पूछा गया है। फर्स्ट ऑप्शन है short abrupt muscle contraction, short time के लिए एब्रप्टली यानी कि एकदम से मसल कॉन्ट्रैक्शन होगा, quick bilateral severe jerking movement होगा, abrupt loss of muscle tone होगा, ये ब्रीफ लैप्स इन कंशियसनेस या कंशियसनेस जो है वो थोड़े से कम टाइम के लिए लॉस हो जाएगी। ये यहाँ पे आपसे पूछा गया है। देखिए जो सीजर है या जो एपिलेप्सी है उसका मतलब आपको पता है कि इलेक्ट्रिक डिस्चार्ज होता है, वो अफेक्ट करता है कंशियसनेस, बिहेवियर, मोटर फंक्शन और परसेप्शन को। अब ये कई तरीके का होता है, सिंपल फोकल सीजर होता है, एक जनरलाइज सीजर होता है। तो अब यहाँ पे आपसे पूछा गया कि एब्सेंस सीजर जो है उसमें पेशेंट में कौन सा सिम्टम आपको देखने को मिलेगा, ये यहाँ पे इनडायरेक्टली आपसे पूछा गया है। अगर यहाँ पे हम बात करें, फर्स्ट ऑप्शन दिया गया है short abrupt muscles contraction, short abrupt muscle contraction.
यानी कि शॉर्ट टाइम के लिए मसल्स का जो कॉन्ट्रैक्शन होता है वो कौन से वाले सीजर में होता है, ये आपसे यहाँ पे पूछा गया है। तो ये जो फीचर है ये है मायोक्लोनिक सीजर का। मायोक्लोनिक सीजर में शॉर्ट एब्रप्ट मसल कॉन्ट्रैक्शन देखने को मिलता है, ठीक है। दूसरा ऑप्शन में आपको दिया गया है quick bilateral severe jerking movement, quick bilateral severe jerking movement ये देखने को मिलता है टॉनिक क्लोनिक सीजर, या जिसको हम ग्रैंड माल सीजर भी बोलते हैं, टॉनिक क्लोनिक सीजर या ग्रैंड माल सीजर, इसमें ये सिम्टम देखने को मिलता है quick bilateral severe jerking movement. और तीसरा है abrupt loss of muscle tone, muscle tone जहाँ पे एब्सेंट हो जाती है वो सीजर हमारा है एटोनिक सीजर, एटोनिक सीजर यानी कि यहाँ पे मसल का कोई भी टोन नहीं है, एटोनिक, टोनिक एब्सेंस, टोन का एब्सेंस होना एटोनिक सीजर। तो बचा कौन सा आपका डी ऑप्शन, और पूछा गया कौन सा एब्सेंस सीजर, डी ऑप्शन आपका सही आंसर जाएगा। डी में क्या होता है या एब्सेंस सीजर में क्या होता है, एब्सेंस सीजर जो है इसको हम बोलते हैं petit mal seizure, petit, petit mal seizure, petit mal seizure को ही हम बोलते हैं एब्सेंस सीजर। ये एक तो चिल्ड्रन में, बच्चों में बहुत ही कॉमन है पेटिट माल सीजर, और इसमें जो मसल टोन है उसमें कोई भी चेंज नहीं आता है, सिर्फ पाँच से दस सेकंड के लिए कंशियसनेस लॉस हो जाती है, पाँच से दस सेकंड के लिए लॉस ऑफ कंशियसनेस हो जाता है, इसको हम बोलते हैं पेटिट माल सीजर, बच्चों में कॉमन है। ऑप्शन डी यहाँ पे सही आंसर देखने को मिलेगा। शॉर्ट एब्रप्ट मसल कॉन्ट्रैक्शन जो है ये देखने को मिलता है मायोक्लोनिक सीजर में। Quick bilateral severe jerking movement ये देखने को मिलता है टॉनिक क्लोनिक या ग्रैंड माल सीजर में। Abrupt loss of muscle tone, अगर एकदम से मसल का टोन का लॉस हो रहा है तो उसको हम बोलते हैं एटोनिक सीजर। और यहाँ पे पूछा है आपसे एब्सेंस सीजर या पेटिट माल सीजर, तो पेटिट माल सीजर में क्या होता है, जो कंशियसनेस है उसका लॉस हो जाता है। ऑप्शन डी यहाँ पे सही आंसर देखने को मिलेगा। पेटिट माल को हम बोलते हैं एब्सेंस सीजर, बच्चों में कॉमन होती है, पाँच से दस सेकंड के लिए कंशियसनेस का लॉस हो जाता है। Option D is the correct answer. Next question आपका है, देखिए यहाँ पे आपसे पूछा गया है कि सीजो अफेक्टिव डिसऑर्डर, यानी कि कोई भी एक पेशेंट है जिसको इनमें से कोई भी एक मेडिसिन लेने की वजह से पार्किंसोनिज्म जैसे सिम्टम्स आ रहे हैं। पार्किंसोनिज्म जैसे सिम्टम्स आ रहे हैं, इसका मतलब क्या हुआ कि कोई भी पेशेंट यहाँ पे मेडिसिन ले रहा है उससे पार्किंसोनिज्म के सिम्टम्स आ रहे हैं। और पार्किंसोनिज्म के सिम्टम्स किस पेशेंट में आते हैं, एंटीसाइकोटिक मेडिकेशन जो पेशेंट लेते हैं उनमें आते हैं। एंटीसाइकोटिक वो मेडिकेशन जो सीजोफ्रेनिया और मेनिया के ट्रीटमेंट में यूज करते हैं उनको हम बोलते हैं एंटीसाइकोटिक, ठीक है। एंटीसाइकोटिक मेडिकेशन जो सीजोफ्रेनिया या सीजो अफेक्टिव डिसऑर्डर्स के लिए यूज़ में लेते हैं। और ओलेंजापिन मेडिकेशन जो है ये आपका यहाँ पे एंटीसाइकोटिक मेडिकेशन है। ऑप्शन ए यहाँ पे सही आंसर देखने को मिलेगा, क्योंकि जो पेशेंट एंटीसाइकोटिक मेडिकेशन लेते हैं उनमें पार्किंसोनिज्म जैसे सिम्टम्स आते हैं, उनको हम बोलते हैं E P S, extra pyramidal symptoms. ठीक है, तो एक्स्ट्रा पायरामिडल सिम्टम्स जो है वो जो पेशेंट एंटीसाइकोटिक मेडिकेशन लेते हैं उनमें डेवलप हो जाते हैं, और ये ओलेंजापिन जो है ये मेडिकेशन रेस्पॉन्सिबल है पार्किंसोनिज्म जैसे सिम्टम्स पेशेंट में अपीयर करने के लिए, इसलिए ऑप्शन ए है ये आपका सही आंसर देखने को मिलेगा। दूसरा आपका दिया गया बेंजेट्रिपिन मिसाइलेट, ये ऑप्शन आपका गलत होगा क्योंकि ये मेडिकेशन तो हम पार्किंसनिज्म के ट्रीटमेंट के लिए यूज करते हैं, इस मेडिसिन की वजह से पार्किंसन जैसे सिम्टम्स नहीं आते हैं, ओलेंजापिन की वजह से पार्किंसन जैसे सिम्टम आते हैं। बेंजोट्रिपिन तो हम पार्किंसन को ट्रीट करने के लिए यूज़ में करते हैं। तीसरा ऑप्शन आपका गलत होगा क्योंकि बेनाड्रिल मेडिकेशन जो है ये हम पेशेंट को अगर कोई एलर्जिक रिएक्शन है या एंटी हिस्टामिन मेडिकेशन है, बेनाड्रिल एलर्जिक मेडिकेशन है या हे फीवर है या कोई जहाँ पे हमें एंटी हिस्टामिन मेडिकेशन देनी है वहाँ पे हम बेनाड्रिल देते हैं, तो बेनाड्रिल की वजह से पार्किंसन जैसे सिम्टम्स नहीं आते, इसलिए ऑप्शन सी आपका गलत हो गया। और डाइवलप्रोक्स सोडियम, डाइवलप्रोक्स सोडियम जो है ये भी नहीं देते हैं, या इस वजह इस मेडिसिन से भी पार्किंसन सिम्टम्स नहीं आते हैं क्योंकि ये मेडिकेशन सीजर के ट्रीटमेंट के लिए दी जाती है, इसलिए ऑप्शन ए आपका सही आंसर देखने को मिलेगा क्योंकि ओलेंजापिन मेडिकेशन जो है ये एक एंटीसाइकोटिक मेडिकेशन है और कोई पेशेंट अगर एंटीसाइकोटिक मेडिकेशन लेता है तो उसमें पार्किंसनिज्म जैसे सिम्टम्स आते हैं, उनको हम बोलते हैं extra pyramidal symptom. Option A is the correct answer. Next question आपका है, क्वेश्चन बोल रहा है आपका the glycosylated haemoglobin of a forty year old client with diabetes mellitus is two point five percent, यानी कि एक चालीस साल का पेशेंट है आपका जिसका डायबिटीज़ मेलाइटस है, उसका ग्लाइकोसाइलेटेड हीमोग्लोबिन का लेवल जो है वो 2.5% है। The nurse understand that, nurse को पता है या नर्स इस वैल्यू से क्या अंडरस्टैंड कर रही है ये पूछा गया है। फर्स्ट ऑप्शन बता रहा है आपका the client can have a higher caloric diet, क्योंकि इस ऑप्शन से ये या 2.5% जो वैल्यू है इससे नर्स को पता लग रहा है the client can have a higher caloric diet, patient को हम हाई कैलोरिक डाइट और दे सकते हैं। दूसरा ऑप्शन है the client has good control of her diabetes, या पेशेंट ने अपने डायबिटीज़ लेवल पे अच्छा कंट्रोल किया हुआ है। तीसरा ऑप्शन बता रहा है the client require adjustment in her insulin dose, patient के इंसुलिन डोज में चेंज करने की ज़रूरत है। या the client has poor control of her diabetes, या पेशेंट का अपने डायबिटीज़ लेवल पे पुअर कंट्रोल है, ये आपसे यहाँ पे पूछा गया है। देखिए यहाँ पे एक वैल्यू दी गई two point five percent glycosylated haemoglobin. Glycosylated haemoglobin का मतलब क्या है कि आपका ब्लड का ग्लूकोज जो है, आपका ब्लड ग्लूकोज जो हीमोग्लोबिन से बाइंड होता है उसका वैल्यू है ये 2.5%। अब ये जो वैल्यू है ये नॉर्मली किसी भी कैंडिडेट में 7% से कम होना चाहिए।
ये वैल्यू है जो कम होना चाहिए सेवन परसेंट से। अगर ये नॉर्मल रेंज की हम बात करें चार से छः परसेंट होता है, तो जो नॉर्मल रेंज की हम बात करें तो वो होता है फोर टू सिक्स परसेंट। लेकिन जो पेशेंट जिनको डायबिटीज़ मेलाइटस होता है या डायबिटीज़ वाले पेशेंट जो रहते हैं उनके लिए हमारा गोल रहता है कि उनको जो H B A one C या हीमोग्लो ग्लाइकोसाइलेटेड हीमोग्लोबिन का लेवल जो है वो सेवन परसेंट या उससे कम मेंटेन रहे, सेवन परसेंट या उससे कम मेंटेन रहे। अब यहाँ पे कितना है, टू पॉइंट फाइव परसेंट है, इसका मतलब क्या है कि सेवन परसेंट से कम है। या इसके लिए दूसरा अगर रिवाइज रेंज की बात करें, एक तो फोर से सिक्स परसेंट है और कई जगह टू पॉइंट नाइन से या टू, टू पॉइंट फाइव से five point nine percent, two point five से फाइव पॉइंट नाइन परसेंट इसको भी एक नॉर्मल रेंज माना गया है। तो ये टू पॉइंट फाइव परसेंट है, ये भी एक नॉर्मल रेंज में आ रहा है। तो इसका मतलब क्या है कि ये पेशेंट का जो है हीमो, ये हीमोग्लोबिन का या ग्लाइकोसाइलेटेड हीमोग्लोबिन लेवल वो एक नॉर्मल रेंज में है, पेशेंट डायबिटिक नहीं है आपका। ये पिछले तीन से चार मंथ जब आपने टेस्ट किया है उससे तीन से चार महीने तक का आपका हीमोग्लोबिन कैसे, ब्लड ग्लूकोज लेवल जो है वो किस तरह से रहा है उसका पैटर्न शो करता है या उसके पैटर्न को बताता है, यानी कि पिछले तीन से चार महीने तक आपके ब्लड ग्लूकोज लेवल का क्या पैटर्न रहा है उसको बताने वाली ये लेवल है। और ये डायबिटीज़ के लिए एक कन्फर्मेटरी मानते हैं हम इसको। इसके अलावा नॉर्मल रेंज हमने बताया फोर टू फोर से सिक्स परसेंट है या कई जगह टू पॉइंट टू पॉइंट फाइव से फाइव पॉइंट नाइन परसेंट भी है। लेकिन डायबिटीज़ वाले पेशेंट में आपका पर्पज़ रहता है कि सेवन परसेंट या सेवन परसेंट से कम होना चाहिए। अब डायबिटीज़ वाला पेशेंट जो है उसमें ये वैल्यू है, अगर कोई पर्सन में टू पॉइंट फाइव परसेंट का वैल्यू है तो इसका मतलब कि वो डायबिटिक नहीं है। तो ऑप्शन कौन सा आपका गलत हो गया, option C, the client require adjustment in her insulin dose, क्योंकि पेशेंट को अगर डायबिटीज़ ही नहीं है इस वैल्यू से पता लग रहा है कि, कि डायबिटीज़ नहीं है तो उसको इंसुलिन डोज को रिक्वायरमेंट या एडजस्ट करने की रिक्वायरमेंट नहीं है, ऑप्शन सी आपका गलत हो गया। The client has poor control of her diabetes, patient का क्या उसकी डाइट डायबिटीज़ पे पुअर कंट्रोल है? नहीं। पुअर कंट्रोल कब होता? अगर सेवन परसेंट या सेवन परसेंट से ज़्यादा लेवल रहता तो पुअर कंट्रोल रहता, इसलिए ऑप्शन डी भी आपका गलत हो गया। The client can have high caloric diet, ठीक है, the client can have a higher caloric diet, patient यहाँ पे हाई कैलोरिक डाइट ले सकता है लेकिन उसका जो है ब्लड शुगर लेवल वो एलिवेट हो सकता है और पुअर कंट्रोल रह सकता है उसके डायबिटीज़ के लेवल पर, इसलिए ऑप्शन ए आपका यहाँ पे गलत होगा। और ऑप्शन बी है जो सही आंसर देखने को मिलेगा, the client has good control of diabetes, यानी कि H B A one C का या ग्लाइकोसाइलेटेड हीमोग्लोबिन का लेवल अगर टू पॉइंट फाइव परसेंट है तो इसका मतलब क्या है कि पेशेंट ने अपने डायबिटीज़ लेवल पे या डायबिटीज़ पे अच्छे से गुड कंट्रोल किया हुआ है। Option B is the correct answer. Next question आपका है, The physician has ordered Stadol butorphanol for a post operative client. एक पेशेंट है जिसको पोस्ट ऑपरेटिव यानी कि सर्जरी हुई है, पोस्ट ऑपरेटिव उस पेशेंट को डॉक्टर ने ये मेडिसिन देने के लिए बोला है butorphanol. The nurse know that the medication is having its intended effect if the client. Nurse को पता है कि अगर किसी पेशेंट को ये मेडिसिन ब्यूटारफिनोल दे दिया तो उस पेशेंट में इनमें से कौन सा साइड इफेक्ट देखने को मिलेगा, यानी कि नर्स को पता है कि अगर इस मेडिसिन को देने पे पेशेंट में इनमें से कौन सा स्टेटमेंट सही होगा, ये जो देखने को मिलेगा, ताकि इस मेडिसिन का इफेक्ट जो है वो पेशेंट में आ गया है या नहीं आया, यानी कि इस मेडिसिन के इफेक्ट आने की वजह से पेशेंट को इनमें से कौन सा कौन सा स्टेटमेंट जो इनमें से है वो पेशेंट से रिलेटेड होगा अगर ये मेडिसिन आप पेशेंट को दे देंगे तो। ब्यूटारफिनोल जो मेडिकेशन है ये एक ओपोइड एनाल्जेसिक है, ओपोइड एनाल्जेसिक, ठीक है। First option is asleep thirty minutes after injection. ये मेडिसिन देने के बाद क्या पेशेंट नेक्स्ट थर्टी मिनट्स तक मैं इंजेक्शन लगने के तीस मिनट बाद तक आराम से रेस्ट करेगा। दूसरा है ask for extra serving on his meal tray, या उसकी जो खाने वाली जो ट्रे है या जो खाना है उसके लिए एक्स्ट्रा मांगेगा। Has an increase urine output, या पेशेंट का इस मेडिसिन से यूरिन आउटपुट बढ़ा हुआ देखने को मिलेगा। या state that he is feeling less nauseated, या उसको लगेगा अभी कि उसको अभी नोजिया इतना फील नहीं हो रहा है। देखिए ब्यूटारफिनोल जो है ये ओपोइड एनाल्जेसिक है, ये पेन के परसेप्शन लेवल को कम करती है। ये मेडिसिन पेन के पेन के परसेप्शन लेवल को कम करती है, यानी कि पेशेंट को यहाँ पे पेन फील नहीं होगा, पेन फील नहीं होगा। पोस्ट ऑपरेटिव पेशेंट है तो उसको एनेस्थीसिया का इफेक्ट है, पेशेंट को सर्जरी के बाद में एनेस्थीसिया का इफेक्ट है तो पेशेंट ड्राउजी रहेगा और स्लीपी रहेगा, ठीक है। अब वहाँ पे पेन भी नहीं होगा तो पेशेंट क्या है आराम से रेस्ट कर पाएगा। रेस्ट कर पाएगा तो इसका मतलब क्या है कि पेशेंट आपका पहले से ड्राउजी था, स्लीपी था और अभी पेन भी नहीं है तो आराम से रेस्ट कर सकता है, इसलिए पेशेंट आपका सो जाएगा। ऑप्शन ए जो सही आंसर देखने को मिलेगा, is asleep thirty minute after injection. ये मेडिसिन लगने के आधे घंटे तक पेशेंट आराम से, यानी कि आधे घंटे बाद पेशेंट आराम से सो जाएगा। ऑप्शन ए यहाँ पे सही आंसर देखने को मिलेगा, क्योंकि ब्यूटारफिनोल जो है वो पेन के परसेप्शन लेवल को यानी कि पेन को कम कर देगी और पेन अगर पोस्ट ऑपरेटिव पेशेंट में कम हो जाएगा तो पेन पेशेंट जो है वो आराम से रेस्ट करेगा, ठीक है। दूसरा आंसर था आस्क फॉर एक्स्ट्रा सर्विंग, ये कोई पेशेंट के खाने की डिमांड या मील पे कोई भी चेंजेस नहीं करता है। ऑप्शन बी आपका गलत होगा। यूरिन आउटपुट पे कोई इफेक्ट नहीं डालता है, पेशेंट के नोजिया लेवल को भी कम नहीं करता है, इसलिए ऑप्शन ए जो है आपका सही आंसर देखने को मिलेगा, क्योंकि ब्यूटारफिनोल जो है ये पेन के परसेप्शन लेवल को कम करेगी। पेशेंट का पेन लेवल कम होगा तो पेशेंट आराम से रेस्ट करेगा, रेस्ट करेगा तो पेशेंट को नोजिएटेड या वो सॉरी मेडिकेशन जो एनेस्थीसिया के टाइम पे जो मेडिकेशन दी गई है उनके साइड इफेक्ट की वजह से ड्राउजी और स्लीपी होने की वजह से पेशेंट को नींद आएगी, पेशेंट आराम से स्लीप में रहेगा। ऑप्शन ए जो सही आंसर देखने को मिलेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका है क्वेश्चन बोल रहा है आपका the mother of a child with cystic fibrosis tell the nurse that her child make snoring sound when breathing. एक सिस्टिक फाइब्रोसिस वाला पेशेंट है, उसकी मदर नर्स को बता रही है कि जब उसका बेबी ब्रीथ करता है तो स्नोरिंग साउंड यानी कि जो खर्राटे हैं उसकी आवाज़ आती है। The nurse is aware that many children with cystic fibrosis have. Nurse को पता है कि जो सिस्टिक फाइब्रोसिस वाले बच्चे जो होते हैं उनमें इनमें इनमें से कॉमनली क्या देखने को मिलता है। The nurse is aware that many children with cystic fibrosis have. Cystic fibrosis वाले पेशेंट में इनमें से क्या देखने को मिलता है। फर्स्ट ऑप्शन है choanal atresia, nasal polyps, septal deviation और एनलार्ज एडेनोइड्स। देखिए सिस्टिक फाइब्रोसिस जो है यहाँ पे जो ऑर्गन्स और जो टिश्यू है उनके पासेज में जो सीक्रेशंस है उनका इकट्ठा हो जाने की वजह से ऑर्गेनिक चेंजेज आते हैं और ये मल्टी सिस्टम हो सकते हैं, बढ़ते रहते हैं। यहाँ पे पेशेंट के जो सीक्रेशंस हैं उनको बाहर निकलने में भी प्रॉब्लम आती है और जिस जैसे मस्कुलोस्केलेटल है, रेस्पिरेटरी सिस्टम्स है, ये सिम्टम्स, स्किन इंटेगुमेंट्री सिस्टम है, ये ज़्यादा अफेक्टेड होते हैं। तो यहाँ पे सिस्टिक फाइब्रोसिस वाले पेशेंट में जो आ, क्या बोलते हैं ये साइनुसाइटिस, साइनुसाइटिस और नेजल पॉलिप्स, नेजल पॉलिप्स और साइनुसाइटिस होने के चांसेस जो है वो बढ़ जाते हैं। अब साइनुसाइटिस और नेजल पॉलिप्स होने के जब चांसेस बढ़ जाएंगे तो वहाँ पे पेशेंट में सबसे ज़्यादा स्नोरिंग साउंड या खराटे वाले जो है ये देखने को मिलते हैं। ऑप्शन बी आपका सही आंसर देखने को मिलेगा। कोएनल एट्रेसिया जो है ये एक बोनी ऑब्स्ट्रक्शन है, bony obstruction, bony obstruction between between nares and pharynx. Pharynx और नेयर्स के बीच में जो बोनी ऑब्स्ट्रक्शन उसको हम बोलते हैं कोनल एट्रेसिया, ये कंजेनाइटल होता है। ऑप्शन ए आपका गलत हो जाएगा। सेप्टल डेविएशन और एनलार्ज एडेनोइड्स जो है ये सिस्टिक फाइब्रोसिस से रिलेटेड नहीं है, इसलिए ऑप्शन सी और डी दोनों गलत हो जाएंगे। सिस्टिक फाइब्रोसिस वाले पेशेंट्स में नेजल पॉलिप्स या साइनुसाइटिस कॉमनली होने के चांसेस रहते हैं और उस साइनुसाइटिस और नेजल पॉलिप्स होने की वजह से स्नोरिंग साउंड जो है यहाँ पे होगा और इसलिए ऑप्शन बी है जो सही आंसर देखने को मिलेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका है, क्वेश्चन बोल रहा है आपका a client is hospitalize with hepatitis A. एक पेशेंट है जिसको हेपेटाइटिस ए हॉस्पिटल में एडमिट है। Which of the client's regular medication is contraindicated due to the current illness. इनमें से पेशेंट का इस करंट इलनेस यानी कि हेपेटाइटिस ए की वजह से जो इनमें से कौन सा मेडिकेशन जो है वो कॉन्ट्राइंडिकेटेड रहेगा, ये पूछा गया आपसे। फर्स्ट ऑप्शन है ओमिप्राजोल, दूसरा लेवोथायरोक्सिन, प्रीमेरिन, कॉन्जुगेटेड एस्ट्रोजन और एट्रोवास्टेटिन। देखिए ओमिप्राजोल जो है ये एक पीपीआई है, लेवोथायरोक्सिन जो है ये पेशेंट को थायरो थायराइड डिजीज़ वाले केसेस में देते हैं, ठीक है। एस्ट्रोजन जो है ये पेशेंट का एक हार्मोनल मेडिकेशन है, ठीक है। और एट्रोवास्टेटिन जो है ये लिपिड लोअरिंग एजेंट है, लिपिड को लेवल को कम करने वाले, ठीक है। तो इनमें से लीवर डिजीज़ किसी पेशेंट को है या हेपेटाइटिस ए किसी पेशेंट को है तो इनमें से कौन सा मेडिसिन हेपेटाइटिस ए वाले पेशेंट को नहीं दिया जा सकता, ये आपसे यहाँ पे पूछा गया है। ऑप्शन डी है जो आपका सही आंसर यहाँ पे देखने को मिलेगा, क्योंकि एट्रोवास्टेटिन यानी कि जो लिपिड के लोअर करने वाले, लिपिड के लेवल को कम करने वाली मेडिकेशन है, या इन्हीं को हम स्टेटिन्स बोलते हैं, ये एक्टिव लीवर डिजीज़ में नहीं दी जाती। एक्टिव लीवर डिजीज़ में लिपिड लोअरिंग एजेंट नहीं देते हैं, क्योंकि लिपिड लोअरिंग एजेंट जो है ये लो लिपिड के लेवल को कम करते हैं, लिपिड के लेवल को कम करते हैं और जो हिपैटिक एंजाइम के जो लेवल है या लीवर के जो एंजाइम है उनके लेवल को ये मेडिकेशंस, ये जो लिपिड लोअरिंग एजेंट हमारे जो है ये हिपैटिक एंजाइम के लेवल को या लीवर के एंजाइम लेवल को बढ़ा देते हैं और लीवर के एंजाइम लेवल पहले ही लीवर डिजीज़ में बढ़े हुए हैं और यहाँ पे भी और ज़्यादा बढ़ जाएंगे एट्रो या स्टेटिन मेडिकेशन या लिपिड लोअरिंग मेडिकेशन की वजह से, तो लीवर के डैमेज होने के चांसेस जो है वो ज़्यादा और बढ़ जाएंगे। इसलिए हेपेटाइटिस ए डिजीज़ को या जो भी एक्टिव लीवर डिजीज होती हैं उनमें लिपिड लोअरिंग एजेंट पेशेंट को नहीं दिए जाते हैं। लिपिड लोअरिंग एजेंट कॉन्ट्राइंडिकेटेड रहते हैं एक्टिव लीवर डिजीज़ में, इसलिए ऑप्शन डी है ये आपका सही आंसर यहाँ पे देखने को मिलेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका है, नेक्स्ट क्वेश्चन आपका है the nurse has been teaching the role of a diet in regulating blood pressure to a client with hypertension. Nurse जो है एक हाइपरटेंशन वाले पेशेंट को उसके डाइट के बारे में या डाइट का रोल समझा रही है कि उसके हाइपरटेंशन को किस तरह से कंट्रोल किया जा सकता है। Which meal selection indicate the client understand his new diet. इनमें से पेशेंट के द्वारा कौन सा मील का सिलेक्शन है ये डिसाइड कर देगा या कि पेशेंट को अपनी डाइट के बारे में समझ में आ गया है कि जिससे उसका हाइपरटेंशन को कंट्रोल किया जा सकता है। फर्स्ट ऑप्शन है आपका cornflake, whole milk, banana coffee, scrambled egg, bacon toast and coffee, oatmeal, apple juice, dry toast coffee, pancakes, ham, tomato juice and coffee. देखिए ऑप्शन सी आपका यहाँ पे सही आंसर देखने को मिलेगा। ओटमील जो है, ओटमील में सोडियम का अमाउंट कम होता है, एप्पल जूस, टोस्ट और ड्राई कॉफ़ी। ओटमील और एप्पल जूस इनमें फाइबर का अमाउंट ज़्यादा होता है, ठीक है। ओटमील में सोडियम का अमाउंट कम है और एप्पल जूस में और ओटमील में फाइबर का अमाउंट ज़्यादा है। तो ये जो फाइबर जो है ये कोलेस्ट्रॉल लेवल को कम रखेगा, कोलेस्ट्रॉल लेवल को कम रखेगा तो क्या है कि हाइपरटेंशन नहीं होगा। ओटमील में सोडियम का लेवल जो है वो कम है, सोडियम का लेवल कम है तो भी हाइपरटेंशन नहीं होगा। तो ओटमील और एप्पल जूस, ड्राई टोस्ट और कॉफ़ी, अगर ये सारी चीज़ें पेशेंट अपनी डाइट में चूज करता है या सेलेक्ट करता है तो इसका मतलब है कि पेशेंट को अपने हाइपरटेंशन को अवॉइड करने वाली डाइट मिल चुकी है। ऑप्शन सी यहाँ पे सही आंसर देखने को मिलेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका है, क्वेश्चन आपका है an eighteen month old is being discharge following hypospadiasis repair. एक अट्ठारह महीने का बच्चा है, हाइपोस्पेडियासिस का सर्जरी हो गया, अभी डिस्चार्ज होके जा रहा है। Which instruction should be included in the nurse discharge teaching. Discharge teaching में इनमें से कौन सा इंस्ट्रक्शन है जो इंक्लूड किया जाना चाहिए नर्स के द्वारा पेशेंट को डिस्चार्ज टीचिंग कराते टाइम जिसका हाइपोस्पेडियासिस सर्जरी हुआ है। फर्स्ट ऑप्शन है the child should not play on his rocking horse. Patient को अपने रॉकिंग हॉर्स पे या उसके साथ में नहीं खेलना है। सेकेंड ऑप्शन है applying warm compress to decrease pain. Pain को डिक्रीज करने के लिए आप वहाँ पे वार्म कंप्रेस जो है यूज़ कर सकते हैं।
थर्ड ऑप्शन है diapering should be avoided for one to two weeks, एक से दो वीक तक के लिए डायपरिंग अवॉइड करना है। The child will need a special diet to promote healing, या हीलिंग को प्रमोट करने के लिए स्पेशल डाइट का ज़रूरत होगा। अब कौन सी चीज़ का ज़्यादा इंपॉर्टेंस है ये आपसे यहाँ पे पूछा गया है। Which instruction should be included, इनमें से कौन सा इंस्ट्रक्शन इंक्लूड होना चाहिए डिस्चार्ज के टाइम पे। देखिए हाइपोस्पेडिसिस वाला सर्जरी पेशेंट का हुआ है तो पेशेंट को स्ट्राडल, स्ट्राडल टॉयज, स्ट्राडल टॉयज को अवॉइड करना चाहिए और स्ट्राडल टॉयज में ही आता है आपका रॉकिंग हॉर्स। ऑप्शन ए जो है आपका सही आंसर देखने को मिलेगा। स्ट्राडल टॉयज का मतलब क्या होता है? स्ट्राडल टॉयज मतलब वो टॉयज जिनमें पेशेंट अपने पैर फैला करके उस पर बैठता है, या बच्चा वो टॉयज जिसमें बच्चे को उस पर बैठना होता है और अपने पैर फैला करके। अब स्ट्राडल टॉयज का मतलब क्या हो गया? रॉकिंग हॉर्स। अब हॉर्स जो होता है या रॉकिंग हॉर्स जो होता है उस पर जब बेबी बैठेगा, अपने पैर फैला के बैठेगा, तो उसका पेनिस का जो हाइपोस्पेडिसिस वाला जो सर्जरी वाला जो पार्ट है वो उस हॉर्स को टच करेगा और उस सर्जरी साइट का या सर्जरी वाली साइट का हॉर्स से टच होने की वजह से या टॉय से टच होने की वजह से सूचर साइट के डैमेज होने के या उस ग्राफ्ट के ख़राब होने के चांसेस हैं। इसलिए ये चीज़ यहाँ पे हमको अवॉइड करनी है और इस इंपॉर्टेंट पॉइंट को डिस्चार्ज टीचिंग में इंस्ट्रक्शन में इंक्लूड करना है। ऑप्शन ए जो है आपका सही आंसर यहाँ पे देखने को मिलेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका है, an obstetric client call the clinic with the complaint of morning sickness. एक पेशेंट है, प्रेग्नेंट पेशेंट है, कंप्लेंट कर रहा है मॉर्निंग सिकनेस का। The nurse should tell the client to, nurse patient को बता रही है, क्या बता रही है? Keep cracker at the bed side for eating before she arise. अपने बेड साइड में क्रैकर्स को रखना है और सुबह उठने से पहले इसको खा लेना है, यानी कि बेड से उठने से पहले इसको खाना है। फर्स्ट ऑप्शन है। दूसरा ऑप्शन है drink a glass of whole milk before going to sleep at night. Night में एक full glass of whole milk का लेना है। तीसरा ऑप्शन है skip breakfast but eat a larger lunch and dinner. Breakfast को स्किप करना है, लार्जर अमाउंट में या हैवी अमाउंट में लंच और डिनर कर लेना है। और डी ऑप्शन है drink a glass of orange juice after adding a couple of teaspoon of sugar. Teaspoon of sugar का ऐड करने के बाद में एक ऑरेंज जूस को ग्लास को लेना है। तो मॉर्निंग सिकनेस जो प्रेगनेंसी के टाइम पे जो होता है उसको अवॉइड करने के लिए नर्स इनमें से कौन सा इंस्ट्रक्शन है या कौन सा पॉइंट है जिसको इंक्लूड करेगी, पेशेंट को बताएगी कि ये आपको फॉलो करना है। फर्स्ट ऑप्शन आपका यहाँ पे सही आंसर देखने को मिलेगा। फर्स्ट ऑप्शन आपका बोल रहा है keep cracker at the bed side for eating before she arise, यानी कि अपने बेड साइड में क्रैकर्स को रखें और सुबह बेड से उठने से पहले इनको खा लें। इससे क्या है, मॉर्निंग सिकनेस को रिलीव किया जाएगा, क्योंकि कार्बोहाइड्रेट होता है ड्राई क्रैकर्स में और ये कार्बोहाइड्रेट जो है ये कार्बोहाइड्रेट होता है, कार्बोहाइड्रेट के रिच सोर्स होते हैं ड्राई क्रैकर्स और टोस्ट। ये मॉर्निंग सिकनेस को एलिवेट करेगा, मॉर्निंग सिकनेस को एलिवेट करेगा, ठीक है।
मॉर्निंग सिकनेस को एलिवेट करेगा, इसलिए पेशेंट को आप ड्राई टोस्ट और ड्राई क्रैकर्स जो है ये बेड साइड से या बेड साइड में रखने के लिए बोलेंगे और अर्ली इन द मॉर्निंग खाने के लिए बोलेंगे, इसलिए ऑप्शन ए जो आपका सही आंसर देखने को मिलेगा। ऑप्शन बी था drink a glass of whole milk, ये आपका गलत आंसर देखने को मिलेगा क्योंकि जो वोल मिल्क जो है इससे पेशेंट को जो ज़्यादा टाइम जो है ये नोजिया के कंडीशंस को बढ़ाएगा, इसलिए ऑप्शन बी आपका गलत होगा। ऑप्शन सी है इसकी ब्रेकफास्ट, पेशेंट को ब्रेकफास्ट जो स्किप नहीं करना है क्योंकि जो कैलोरी का रिक्वायरमेंट जो है वो प्रेगनेंसी के टाइम पे कंप्लीट होना चाहिए, इसलिए ऑप्शन सी गलत हो गया। ऑप्शन डी भी आपका गलत होगा क्योंकि ये जो tea spoon of sugar add कर रहे हैं ये पेशेंट जो हाइपोग्लाइसीमिया वाले होते हैं उनके लिए ऐड किया जाता है। ऑप्शन डी भी आपका यहाँ पे गलत हो जाएगा और ऑप्शन ए जो है सही आंसर देखने को मिलेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका है, the physician has discussed the need for medication with the parents of an infant with congenital hypothyroidism. एक कंजेनाइटल हाइपोथायरॉयडिज्म वाला बच्चा है, उसके पेरेंट्स के साथ में नर्स फिजिशियन जो है वो डिस्कस कर रहा है मेडिसिन के रिक्वायरमेंट या नीड के बारे में। The nurse can reinforce the physician's teaching by telling the parents that. Nurse जो है वो फिजिशियंस की टीचिंग के अलावा पेशेंट्स के रिलेटिव्स को क्या बता सकती है या उसकी टीचिंग में और क्या ऐड कर सकती है जिस बेबी को कंजेनाइटल हाइपोथायरॉयडिज्म है उसके लिए। फर्स्ट ऑप्शन है the medication will be needed only during times of rapid growth. जब बेबी रैपिड ग्रोथ करेगा उसी टाइम पे मेडिकेशंस का जरूरत रहेगा। दूसरा है the medication will be needed throughout the child's life time. Baby के लाइफ टाइम के लिए ये मेडिकेशन कंजेनाइटल हाइपोथायरॉयडिज्म वाले को ट्रीट करने के लिए दी जाती है, वो कंटिन्यूसली लाइफ टाइम तक रहेगी। तीसरा ऑप्शन है the medication schedule can be arrange to allow her drug holidays, या बीच बीच में उसकी मेडिसिन को आप डिसकंटिन्यू करेंगे और फिर वापस से कंटिन्यू कर सकते हैं जिस बेबी को कंजेनाइटल हाइपोथायरॉयडिज्म है। या लास्ट ऑप्शन है the medication is given one time daily every other day, या मेडिकेशन को one time daily every other day, यानी कि हर एक दिन के बाद में एक दिन में देना है और एक ही टाइम पर रेगुलरली दी जाएगी। तो कंजेनाइटल हाइपोथायरॉयडिज्म वाले मेडिकेशन पेशेंट के लिए आप इनमें से कौन सा टीचिंग को इंक्लूड करेंगे, ये आपसे यहाँ पे पूछा गया है। कंजेनाइटल हाइपोथायरॉयडिज्म जो है वहाँ पे पेशेंट को लाइफ टाइम मेडिकेशन दी जाएगी, इसलिए नर्स फिजिशियंस की टीचिंग के साथ साथ में अपने इस पॉइंट को भी पेशेंट को टीच करा सकती है या पेशेंट के रिलेटिव को टीच करा सकती है कि the medication will be needed throughout the child's life time. Baby के पूरे लाइफ टाइम तक के लिए मेडिकेशन की ज़रूरत रहेगी। ऑप्शन बी है जो आपका सही आंसर देखने को मिलेगा। The medication will be needed only during the times of rapid growth. Rapid growth के टाइम ही आपके T three T four level जो है वो उसकी ज़रूरत नहीं है। आपके टी थ्री और टी फोर का लेवल हमेशा ही मेटाबॉलिज्म के लिए आपका होना जरूरी है, इसलिए जो मेडिकेशन है थायराइड वाली मेडिकेशन जो है वो हमेशा ही लाइफ टाइम चलेगी, इसलिए ऑप्शन ए आपका गलत हो गया। ऑप्शन बी है ये गलत हो जाएगा क्योंकि आप इसको ड्रग हॉलीडे सेलिब्रेट नहीं कर सकते हैं यहाँ पे, क्योंकि मेडिकेशन का लाइफ टाइम चलना है, कंटिन्यूसली चलना है। और medication is given one time day, एक दिन छोड़ के एक दिन पे भी नहीं देनी है, इसलिए ऑप्शन तीनों आपके गलत हो जाएंगे। ऑप्शन बी है ये सही आंसर देखने को मिलेगा क्योंकि ये हार्मोन जो है, थायराइड हार्मोन जो है, ये हमारे बेसल मेटाबॉलिज्म रेट को कंट्रोल करते हैं, उनको नियंत्रित करते हैं और इसके साथ साथ में फैट के मेटाबॉलिज्म और अदर फंक्शंस के लिए, बॉडी के टेम्परेचर मेंटेन करने के लिए, स्किन के लिए बहुत इंपॉर्टेंस रखते हैं। इसलिए ये सारी मेडिकेशन जो कंजेनाइटल हाइपोथायरॉयडिज्म को हम ट्रीट करने के लिए दे रहे हैं, वो मेडिकेशन हमेशा ही यानी कि पेशेंट के पूरे लाइफ टाइम चलनी होती है। इसलिए ऑप्शन बी है जो आपका सही आंसर देखने को मिलेगा। पेशेंट के रिलेटिव्स को, उसके पेरेंट्स को नर्स टीच कराएगी कि the medication will be needed throughout the child's life time. Baby के लाइफ टाइम के लिए ये मेडिकेशन चाहिए होगा। Option B is the correct answer. Next question आपका है, the nurse is caring for a client admitted with suspected myasthenia gravis, which finding is usually associated with the diagnosis of myasthenia gravis. एक पेशेंट आपके पास में एडमिटेड है, सस्पेक्टेड है मिस्थेनिया ग्रेविस का, which finding is usually associated with diagnosis of myasthenia gravis, यानी कि मिस्थेनिया ग्रेविस वाले पेशेंट में इनमें से कौन सा सिम्टम्स या कौन सी फाइंडिंग देखने को मिलती है, ये आपसे यहाँ पे पूछा गया है। फर्स्ट ऑप्शन आपका visual disturbance including diplopia, visual disturbance या विजुअल चेंजेस देखने को मिलेंगे, डिप्लोपिया भी होगा। Ascending paralysis and loss of motor function, motor function का लॉस होगा और असेंडिंग पैरालिसिस देखने को मिलेगा। कॉगव्हील रिजिडिटी और लॉस ऑफ कोऑर्डिनेशन, कोऑर्डिनेशन का लॉस रहेगा और कॉगव्हील रिजिडिटी देखने को मिलेगी, या प्रोग्रेसिव वीकनेस रहेगी that is worse at the end of the day, या प्रोग्रेसिव वीकनेस देखने को मिलेगा और ये डे का जब एंड होगा यानी कि इवनिंग टाइम पे ज़्यादा वीकनेस देखने को मिलेगा। तो इनमें से कौन सी फाइंडिंग है या कौन सा सिम्टम जो मिस्थेनिया ग्रेविस वाले पेशेंट में देखने को मिलता है। देखिए फर्स्ट ऑप्शन दिया गया है आपको विजुअल डिस्टर्बेंस और इंक्लूडिंग डिप्लोपिया, विजुअल चेंजेस और इंक्लूडिंग डिप्लोपिया, ये सिम्टम जो है ये देखने को मिलता है आपको मल्टीपल स्क्लेरोसिस में। मल्टीपल स्क्लेरोसिस में मल्टीपल स्क्लेरोसिस क्या होता है? मल्टीपल स्क्लेरोसिस जो होता है ये आपका डिमाइलिनेशन होता है सेंट्रल नर्वस सिस्टम्स के न्यूरॉन्स का। तो ये सिम्टम जो है विजुअल डिस्टर्बेंस और इंक्लूडिंग डिप्लोपिया, ये मल्टीपल स्क्लेरोसिस में आपको देखने को मिलता है। दूसरा है ascending paralysis and loss of motor function, ये आपको देखने को मिलता है जीबीएस में, गुलियन बैरे सिंड्रोम में। Ascending paralysis and loss of motor function, motor function का लॉस होगा, इसके साथ साथ असेंडिंग पैरालिसिस जो है ये देखने को मिलता है, ये देखने को मिलता है गुलियन बैरे सिंड्रोम में। ये जो सिम्टम्स है या ये, ये जो डिजीज़ है ये इन्फेक्शियस डिजीज़ है, इन्फ्लामेटरी डिजीज़ है, प्रोग्रेसिव है, डिमाइलिनेशन होता है पेरिफेरल न्यूरॉन्स का, PNS peripheral nervous system. Multiple sclerosis CNS का डिमाइलिनेशन है और जीबीएस जो है ये पेरिफेरल नर्व्स का डिमाइलिनेशन है। तीसरा है cogwheel rigidity and loss of coordination, coordination का लॉस होगा और रिजिडिटी देखने को मिलती है, ये डिजीज देखने को मिलती है, ये सिम्टम देखने को मिलते हैं पार्किंसोनिज्म में।
ठीक है। और progressive weakness that is worse at the ends day of days and, ये देखने को मिलता है आपको मिस्थेनिया ग्रेविस में। ऑप्शन डी है आपका सही आंसर देखने को मिलेगा, बाकी तीनों आंसर आपके गलत हो जाएंगे, क्योंकि जो मिस्थेनिया ग्रेविस है जहाँ पे एसिटाइल कोलिन रिसेप्टर के अगेंस्ट में एंटीबॉडीज़ बन जाती है या एसिटाइल कोलिन के अगेंस्ट में एंटीबॉडी बनती है, वहाँ पे मसल वीकनेस देखने को मिलेगा और ये मसल वीकनेस बढ़ता जाएगा और जब इवनिंग होगा या डे का जब एंड होगा तो वहाँ पे और भी ज़्यादा सीवियरिटी इसकी देखने को मिलती है। ऑप्शन डी आपका सही आंसर देखने को मिलेगा। ऑप्शन ए आपका जो सिम्टम्स है विजुअल डिस्टर्बेंस और इंक्लूडिंग डिप्लोपिया, ये मल्टीपल स्क्लेरोसिस के सिम्टम्स हैं। दूसरा ऑप्शन है असेंडिंग पैरालिसिस और लॉस ऑफ मोटर फंक्शन, ये गुलियन बैरे सिंड्रोम्स के फंक्शंस या सिम्टम्स हैं। और कॉगव्हील रिजिडिटी और लॉस ऑफ कोऑर्डिनेशन जो है ये पार्किंसोनिज्म के सिम्टम्स हैं। ऑप्शन डी यहाँ पे सही आंसर आपको देखने को मिलेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका है, नेक्स्ट क्वेश्चन आपका है physician's order for a client with acute pancreatitis include the following. एक एक्यूट पैंक्रेटाइटिस वाला पेशेंट आपका है, उसके लिए डॉक्टर ने बोला है स्ट्रिक्ट एनपीओ पेशेंट को नील पर ओरल रखना है, एनजी ट्यूब कनेक्ट कर दिया है डालने के बाद में लो इंटरमिटेंट सक्शन के साथ, ठीक है। The nurse recognise that these intervention will, nurse को पता है कि इन इंटरवेंशन से या जो एनपीओ रखने से और एनजी ट्यूब डालने से और उसको लो इंटरमिटेंट सक्शन से कनेक्ट कर देने से क्या होगा। फर्स्ट ऑप्शन आपका reduce the secretion of pancreatic enzyme, pancreatic enzymes के सीक्रेशंस को रिड्यूस करने के लिए या कम करने के लिए हमने ऐसा किया है कि पेशेंट को एनपीओ रखा है और उसको एनजी ट्यूब डाल दिया है और उसको लो इंटरमिटेंट सक्शन से कनेक्ट कर दिया है। दूसरा ऑप्शन है decrease the client's need for insulin, patient के इंसुलिन रिक्वायरमेंट को कम करने के लिए। तीसरा है prevent secretion of gastric acid, gastric acid के सीक्रेशंस को प्रिवेंट करने के लिए, या eliminate the need for analgesia, pain medication देने के रिक्वायरमेंट को या नीड को कंप्लीटली ख़त्म करने के लिए, एलिमिनेट करने के लिए आपने ऐसा किया है। देखिए एक्यूट पैंक्रेटाइटिस वाला पेशेंट है, उसको आपने एनपीओ रखा हुआ है और एनजी ट्यूब डाली हुई है और उसको लो सक्शन से अटैच किया हुआ है यहाँ पे, ठीक है। तो ऐसा क्यों किया है ये आपसे यहाँ पे पूछा जा रहा है। जो एनपीओ रखने के बाद में पेशेंट को हम यहाँ पे इंटरमिटेंट सक्शन, जो लो सक्शन पॉइंट है उससे आपने उसको कनेक्ट कर दिया है एनजी ट्यूब को, तो यहाँ पे हमारा मेन पर्पज़ क्या है, reduce the secretion of pancreatic enzyme. Option A आपका सही आंसर यहाँ पे देखने को मिलेगा, क्योंकि आप क्या चाह रहे हैं कि पैंक्रेटिक एंजाइम्स का सीक्रेशन जो है वो कम से कम हो, डिक्रीज सीक्रेशन हो, ताकि एक्यूट पैंक्रेटाइटिस की कंडीशन है वो ज़्यादा और भी इन्फ्लामेटरी या इन्फ्लामेशन जो है वो ज़्यादा बढ़े नहीं, इंक्रीज नहीं हो, इन्फ्लामेशन इंक्रीज नहीं हो, इन्फ्लामेटरी प्रोसेस ज़्यादा नहीं बढ़े, और पैंक्रेटिक एंजाइम सीक्रेशन का अगर सीक्रेशन पैंक्रेटिक एंजाइम का कम होगा तो इन्फ्लामेटरी प्रोसेस नहीं बढ़ेगी, ये हम चाहते हैं, इसलिए हमने उसका एनपीओ रखा है पेशेंट को और एनजी ट्यूब से उस सक्शन को कनेक्ट कर दिया। ऑप्शन ए यहाँ पे सही आंसर देखने को मिलेगा। दूसरा है decrease the client's need for, इससे इंसुलिन के रिक्वायरमेंट में कोई भी चेंज नहीं आएगा, क्योंकि अगर पेशेंट ने आपने एनपीओ रखा है तो उसकी वजह से आ सकता है। यहाँ पे हमने एनजी ट्यूब डाली है तो इससे इंसुलिन के रिक्वायरमेंट में कोई चेंज नहीं आएगा। ऑप्शन बी आपका गलत हो जाएगा। ऑप्शन सी बोल रहा है prevent secretion of gastric acid, gastric acid के सीक्रेशंस को एनपीओ डालने से या एनजी ट्यूब को सक्शन कनेक्ट से कनेक्ट कर, कर देने पर गैस्ट्रिक एसिड के सीक्रेशंस को प्रिवेंट नहीं किया जा सकता, ऑप्शन सी आपका गलत हो जाएगा। एलिमिनेट नीड फॉर एनाल्जेसिया, अगर पेशेंट को पेन का मेडिसिन है या पेन की मेडिसिन देनी है तो पेन अगर पेशेंट को हो रहा है तो पेन की मेडिसिन देनी ही पड़ेगी। आप उसको एनजी ट्यूब डाल देंगे या एनपीओ पेशेंट को रख देंगे तो उससे पेन पे कोई इफेक्ट देखने को नहीं मिलेगा। ऑप्शन डी भी आपका यहाँ पे गलत हो जाएगा और ऑप्शन ए जो है ये आपका सही आंसर देखने को मिलेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका है, नेक्स्ट क्वेश्चन आपका है, एक client with diverticulitis is admitted with nausea, vomiting and dehydration. एक डायवर्टिकुलाइटिस वाला पेशेंट आपके पास एडमिट हुआ है, नोजिया, वोमिटिंग और डिहाइड्रेशन हो रहा है। Which finding suggest a complication of diverticulitis? इनमें से कौन सा फाइंडिंग जो बता रहा है कि पेशेंट को डायवर्टिकुलाइटिस का कॉम्प्लिकेशन हो चुका है? फर्स्ट ऑप्शन है pain in the left lower quadrant. Left lower quadrant में अगर पेन है तो इसका मतलब डायवर्टिकुलाइटिस का कॉम्प्लिकेशन हो गया है। बोर्ड लाइक एब्डोमन है तो, या लो ग्रेड फीवर है तो, या एब्डोमिनल डिस्टेंशन है तो। देखिए अगर पेशेंट को अगर डायवर्टिकुलाइटिस है तो इसका मतलब क्या है कि जो डायवर्टिकुलाइटिस है वो कॉमनली हमारे जो सिग्मोइड कोलोन है उस वाले एरिया में देखने को मिलता है। तो जो सिग्मोइड कोलोन है वो होता है लेफ्ट साइड में, तो लेफ्ट लोअर क्वाड्रेंट में पेन होगा, pain in the left lower quadrant, ये हमारा सिम्टम शो कर रहा है डायवर्टिकुलाइटिस के सिम्टम्स को। ठीक है, अब क्वेश्चन में क्या पूछा है, कॉम्प्लिकेशन का कौन सा सिम्टम होगा? तो ये pain in the left lower quadrant ये तो हो गया आपके डायवर्टिकुलाइटिस का, ये कॉम्प्लिकेशन का सिम्टम नहीं है, इसलिए ऑप्शन ए आपका गलत हो गया। बोर्ड लाइक एब्डोमन, तीसरा है low grade fever, low grade fever जो है ये भी डायवर्टिकुलाइटिस में देखने को मिलता है, इसलिए ये ऑप्शन भी आपका गलत हो गया। एब्डोमिनल डिस्टेंशन, एब्डोमिनल डिस्टेंशन जो है ये भी डायवर्टिकुलाइटिस में देखने को मिलता है, इसलिए ये तीनों सिम्टम्स ए सी और डी ये तो सिम्टम है आपके डायवर्टिकुलाइटिस के, लेकिन क्वेश्चन में पूछा है कॉम्प्लिकेशन का क्या सिम्टम होगा, तो डायवर्टिकुलाइटिस का कॉम्प्लिकेशन होगा board like abdomen, option B आपका सही आंसर देखने को मिलेगा। कॉम्प्लिकेशन क्या है इसका, पेरिटोनाइटिस। डायवर्टिकुलाइटिस का कॉम्प्लिकेशन है पेरिटोनाइटिस, और पेरिटोनाइटिस जब हो जाएगा तो बोर्ड लाइक एब्डोमन पेशेंट का देखने को मिलेगा, और ऑप्शन बी है जो आपका सही आंसर देखने को मिलेगा, क्योंकि अगर पेशेंट का बोर्ड लाइक एब्डोमन आपको देखने को मिल रहा है तो इसका मतलब है कि पेशेंट को पेरिटोनाइटिस हो चुका है, और पेरिटोनाइटिस जो है ये डायवर्टिकुलाइटिस का कॉम्प्लिकेशन है, इसलिए option B is the correct answer. Next question आपका है, नेक्स्ट क्वेश्चन है the nurse is caring for a four year old with cerebral palsy. एक चार साल का बच्चा है, उसका नर्स केयर प्रोवाइड करा रही है, सेरेब्रल पाल्सी पेशेंट को है। Which nursing intervention will help ready for the child for rehabilitative services? इनमें से कौन सा नर्सिंग इंटरवेंशन पेशेंट के हेल्प करेगा उसके रिहेबिलिटेटिव सर्विसेज में रेडी होने के लिए? फर्स्ट ऑप्शन है patching one of the eyes to strengthen the muscle, उसकी एक आई को हम पेच कर देंगे मसल के स्ट्रेंथ को वापस रिगेन करने के लिए। दूसरा ऑप्शन है providing suckers and pin wheels to help strengthen tongue movements, कि उसके टंग मूवमेंट्स को बढ़ाने के लिए, मूवमेंट को स्ट्रेंथन करने के लिए सकर्स प्रोवाइड कराएंगे। तीसरा ऑप्शन है providing musical tapes to provide auditory training, auditory training के लिए म्यूजिकल टेप्स प्रोवाइड कराएंगे, या encouraging play with video game to improve muscles coordination, muscle के कोऑर्डिनेशन को बढ़ाने के लिए वीडियो गेम प्ले करेंगे या उसके लिए एंकरेज करेंगे। इस क्वेश्चन का आंसर आपको बताना है।
जब हम अगला सेशन लेके आएंगे थर्टी फिफ्थ नंबर एपिसोड अपने 1000 NCLEX based question sessions का, तो उसमें इस क्वेश्चन को सॉल्व करेंगे। तब तक के लिए बने रहिए हमारे साथ। Thank you.